हेलो दोस्तों, mutual fund distributors helpline video series में मैं Saurabh Khati आपका स्वागत करता हूं। चलिए आज पढ़ते हैं इस सीरीज का अगला वीडियो जो है mutual fund companies trail commission कैसे कैलकुलेट करती है। देखिए दोस्तों, हम सबको पता है कि Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट्स हम जब इन्वेस्टर का कराते हैं तो हमें कमीशन मिलता है, उसे Trail Commission कहते हैं। बट उसको कैलकुलेट कैसे करती है, क्या बेसिस पे वो कैलकुलेशन होता है, कौन सा फॉर्मूला लगता है, तो आज हमने एक एग्जाम्पल लिया है, उस एग्जाम्पल के ज़रिए हम समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे कैलकुलेट करते हैं और जो Trail Commission का ये जो पावर है कि ये बहुत सारे लोगों को लगता होगा, आप में से भी कुछ लोगों को लगता होगा कि अरे इतना सा ही कमीशन होता है, तो इसका जो रियल पावर है वो हम समझेंगे। तो शुरू करते हैं, चलिए। सो, एक एग्जाम्पल हमने लिया हुआ है कि लेट्स टेक एन एग्जाम्पल कि किसी इन्वेस्टर ने 10 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया है या आपका एयूएम जो है वो 10 लाख रुपया है। सो 10 लाख, ठीक है, सो 10 लाख रुपया ये इन्वेस्टमेंट किया है या एयूएम बना है ऐसा पकड़ते हैं। एनएफओ था तो दस, दस रुपया एनएवी थी, ओके। सो 10 लाख रुपए पे कितने अमाउंट, कितने यूनिट अलॉट होंगे ये कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो इज इक्वल टू 10 लाख डिवाइडेड बाय हमारे नंबर ऑफ यूनिट्स जो 10 है, सो एक लाख, 1 लाख यूनिट जो है वो अलॉट हो गए हैं, बराबर है। उसके बाद में अभी ट्रेल कैलकुलेशन कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो ये जनवरी 2019 का ये जनवरी मंथ जो है वो पूरा हमने लिया है, फर्स्ट ऑफ जनवरी से लेके इकतीस, थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी तक हमने लिया हुआ है। और उन डेज को, मतलब एक जनवरी, जनवरी को एनएवी क्या थी, उसके बाद में 2 जनवरी को एनएवी क्या थी, तो ऐसे पूरे दस, पूरे 31 डेज जो है जनवरी महीने के, उन, उन डेज में एनएवी क्या क्या थी ये हमारे पास में डेटा है। अभी आप सबको पता है कि Trail Commission जो होता है वो वैल्यूएशन पे मिलता है, मतलब 1 लाख अगर इन्वेस्टमेंट किया है तो 1 लाख रुपए पे नहीं मिलेगा, 1 लाख की जो भी वैल्यू है उस पे मिलेगा, बराबर है। तो इसको कैलकुलेशन में कैसे लाते हैं एएमसी, तो अभी देखिए 1 जनवरी को, हाँ इसमें और एक बात मुझे आपको बतानी है, वो ये है कि कैलकुलेशन जो होता है वो डेली बेसिस पे होता है, मतलब Trail Commission डेली कैलकुलेट करते हैं और आपको मंथ में, मतलब एक इस मंथ का अगले महीने में जो साइकिल है, बिलिंग साइकिल या पेमेंट साइकिल, उसमें वो दिया जाता है। बट कैलकुलेशन जो होता है Trail Commission का वो डेली होता है, ठीक है। सो कैसे होगा, लेट्स टेक एन एग्जांपल कि आज फर्स्ट ऑफ जनवरी 2019 है, आज स्कीम लॉन्च हो गई, सो 10 रुपए के हिसाब से आ, हमें यूनिट मिले हैं। सो अभी आज का एयूएम क्या होगा, सो उसका कैलकुलेशन क्या है, NAV into number of unit.
ठीक है। सो इसको एंटर करेंगे तो 10 लाख रुपया आज पहला दिन है तो आज के आज तो बढ़ा नहीं है, तो 10 लाख का वैल्यूएशन 10 लाख रहेगा, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट डे थोड़ा सा मार्केट ऊपर गया है, देखिए 10 रुपए की एनएवी 10.0030 हुई है, बराबर है। सो वैल्यूएशन बढ़ा है तो फिर से कैलकुलेट करेंगे 10 इंटू मतलब NAV into number of units. Unit तो हमेशा कांस्टेंट रहेंगे, मतलब अभी फिलहाल हमने एडिशनल परचेस नहीं किया है तो यूनिट कांस्टेंट है 1 लाख। सो अभी वैल्यूएशन जो है वो 10 लाख का 10,300 हो गया है। अगले दिन का भी देखते हैं, 3 जनवरी का एनएवी इंटू 1 लाख रुपया, ठीक है। सो अभी एनएवी बढ़ने के वजह से 10.0270 होने के वजह से हमारा जो 10 लाख का इन्वेस्टमेंट था वो दस हजार, दस लाख तीन सौ से बढ़ के दस लाख सत्ताईस सौ हो गया है, बराबर है। ऐसा हर दिन का। हाँ, अभी इसके बाद 4 जनवरी को क्या हो गया, देखिए 4 जनवरी को मार्केट नीचे गया, उसके वजह से एनएवी भी नीचे गई। सो एनएवी नीचे गई, कितना अभी वैल्यूएशन हो गया देखिए 9.91 जो एनएवी है हमारी इंटू 1 लाख यूनिट्स। सो 10 लाख का अभी 9,91,400 रुपया हो गया, बराबर है। सो ऐसे पूरे महीने का कैलकुलेशन किया जाता है कि कौन से दिन एयूएम कितना था, ठीक है। फिर जो प्री डिसाइडेड परसेंटेज होता है Trail Commission का, हमारे एग्जाम्पल में हम 1% पकड़ते हैं समझने के लिए। सो ये 1% ही हमेशा होता है क्या? नहीं, ये अलग-अलग होता है। आप बी थर्टी सिटीज के क्लाइंट का लाए हैं या टी थर्टी सिटीज का है, उसके बाद में हर एक ब्रोकरेज का स्लैब होता है distributors का, ठीक है। जो नए distributors है उनको थोड़ा कम ब्रोकरेज होता है, जैसे जैसे आपका ब्रोकरेज, आपका एयूएम बढ़ता है वैसे वैसे आपका ब्रोकरेज भी बढ़ता है। तो उसके बेसिस पे ये Trail Commission डिसाइड होगा। अभी एग्जांपल के लिए हम पकड़ेंगे कि 1% Trail Commission है। सो पहले दिन का Trail Commission कैसे कैलकुलेट होगा? सो यहाँ पे देखिए फॉर्मूला आपको याद रखना है थोड़ा सा। So is equal to AUM, ठीक है, ये AUM into brokerage percentage, trail commission का हमने 1% पकड़ा है, so it is 1% divided by 365 AUM, ठीक है, एयूएम इंटू 1% ये Trail Commission है और डिवाइड बाय 365। ये क्यों किया? क्योंकि ये एक दिन का हम कैलकुलेट कर रहे हैं, 365 डेज होते हैं ईयर में, ठीक है। सो इसको एंटर कर देंगे तो कितना रुपया आया, सत्ताईस रुपये उनतालीस पैसा या चालीस पैसा पकड़ लो, ठीक है। सो पहले दिन का Trail Commission सत्ताईस रुपये आया। उसके बाद में फिर एनएवी बढ़ी, ठीक है। सो इसका कैलकुलेशन कैसे करेंगे, वापस से AUM into one percent, यहाँ पे परसेंट का साइन देना नहीं भूलना है, डिवाइडेड बाय 365, ठीक है। सो दूसरे दिन का Trail Commission क्योंकि 300 रुपया हमारा बढ़ा है, सो ये सत्ताईस रुपया चालीस पैसा। अभी ये छोटा सा मूवमेंट आया है इसलिए आपको वो ओवरऑल नहीं दिख रहा है। अभी जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तीसरे दिन का भी कर लेते हैं, ठीक है। सो एनएवी मतलब AUM into one percent divided by three sixty five, ठीक है। सो एंटर कर देंगे। सो अभी twenty seven rupees forty seven पैसा, सो इतना Trail Commission आया है। उसके बाद में देखिए कि एनएवी नीचे गई है, अभी ये चौथा दिन है 4 जनवरी, उस दिन एनएवी नीचे चली गई। सो क्योंकि Trail Commission वैल्यूएशन के साथ में लिंक होता है, तो जैसे जैसे एयूएम बढ़ता है वैसे वैसे आपका Trail Commission भी बढ़ता है। जैसे एयूएम कम होता है तो कम वैल्यूएशन के ऊपर में आपको कम एयूएम के ऊपर में कम Trail Commission आता है। इसका एग्जांपल देखिए, चलिए। सो अभी नौ lakh nine lakh ninety one thousand four hundred into one plus one percent divided by three sixty five, ठीक है। सो एंटर करेंगे। सो अभी सत्ताईस रुपया सोलह पैसे आया, ठीक है। सो ऐसा करके पूरे महीने का कैलकुलेशन किया जाता है, ठीक है। ये आ, समय बचाने के लिए मैंने कैलकुलेशन ऑलरेडी कर लिया है, दूसरी शीट पे शिफ्ट होते हैं। ये देखिए, सो पहले दिन सत्ताईस रुपया चालीस पैसे, फिर दूसरे दिन सत्ताईस रुपया इकतालीस पैसे, फिर वैल्यूएशन नीचे गया तो सत्ताईस रुपये सोलह पैसे। ऐसा करते करते पूरे महीने भर का ये कैलकुलेशन किया जाता है और आखिर में इसकी टोटल करके जो अमाउंट है, जैसे ये टोटल पूरा हमने कर दिया है तो eight fifty five rupees twelve पैसा ये आपका दस लाख रुपए के एयूएम के ऊपर में आया हुआ Trail Commission है। सो इस तरह से एएमसी हर इन्वेस्टर के लिए अलग से कैलकुलेट करती है, हर Mutual Fund स्कीम के लिए अलग से कैलकुलेट करती है। और जैसे 1 जनवरी से लेके 31 जनवरी तक का जो कैलकुलेशन किया हुआ पेमेंट है वो अगले महीने मतलब फरवरी में 5 तारीख से 15 तारीख के बीच में, 5 से 10 के बीच में ही आ जाता है। तो 5 से 10 के बीच में ये Trail Commission जो है ये पेमेंट किया जाता है। तो इससे हमें जो सीखना है वो क्या है, कैलकुलेशन आप ज़्यादा नहीं सीखेंगे तो भी चलेगा। इसमें अच्छी बात क्या है कि ये देखिए, पहले जो सत्ताईस रुपया चालीस पैसे मिलता था वो जैसे ही एक महीना खत्म हुआ उसी अमाउंट पे, मतलब जो पैसा उतना डाला था उस पे अभी अट्ठाईस रुपया आना शुरू हो गया, एक रुपया बढ़ गया।
ऐसे ही जैसे आप ज़्यादा लोगों का पैसा लाएंगे आपका एयूएम ज़्यादा बढ़ेगा, वैसे ही जैसे जैसे मार्केट बढ़ेगा वैसे वैसे आपके इन्वेस्टर का वैल्यूएशन बढ़ेगा और आपका जो इनकम है, ट्रेल इनकम है, ये भी बढ़ता जाएगा। So trail commission is a best ever thing जो मैंने अभी कोई भी industry में नहीं है ऐसा, ये Mutual Fund industry में आपको देखने मिलता है। तो आप आपका फोकस जो है वो देखिए, Mutual Fund industry आपको शुरुआती दौर में बहुत ज़्यादा आपको इनकम नहीं दिखेगा, बट जैसे जैसे आपका एयूएम ग्रोथ होगा, जैसे जैसे आपकी आपका एसआईपी बुक बढ़ेगा, वैसे वैसे आपका एयूएम बढ़ते जाएगा और एयूएम के साथ साथ जो वैल्यूएशन है मार्केट के साथ साथ वो भी बढ़ेगा और आपको बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट होगा। So this is about how to calculate trail commission. एक और चीज़ मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ कि as a as a part of distributor helpline series हमने एक नॉलेज सीरीज स्टार्ट की है, Mutual Fund प्रोडक्ट नॉलेज। देखिए क्या होता है कि हम एग्जाम पास कर लेते हैं, लेकिन प्रोडक्ट्स के बारे में हमें कॉन्फिडेंस लेवल नहीं आता है कि हाँ अभी मार्केट में जाके हम बात कर सकते हैं। तो ये प्रोडक्ट नॉलेज के लिए हमने एक स्पेसिफिक सीरीज लॉन्च की है, यूट्यूब पे ही है। सो, ये पेड सीरीज है, एक सौ निन्यानवे रुपये में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो चैनल पे ऐसा ज्वाइन का बटन आपको दिखेगा सब्सक्राइब बटन के बाजू में, उस पर क्लिक करके आप पेमेंट करके आप इस जो सीरीज़ है नॉलेज सीरीज़ को, प्रोडक्ट नॉलेज सीरीज़ को आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप ज़रूर इसे ज्वाइन करिए, आपको इसका बहुत फ़ायदा होगा Mutual Fund के advisory business में। अगर आप बैंक एम्प्लॉयज़ है तो आपको जॉब करते वक्त में काम आएगा, अगर आप इन्वेस्टर है तो आपको खुद का नॉलेज, इन्वेस्टमेंट का नॉलेज बढ़ाने के लिए काम में आएगा। तो ये सबके काम की चीज़ है, तो इंटरेस्ट है, इंटरेस्टेड है तो ज्वाइन करिए। इस वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए thank you very much. अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं, टिल then stay tuned.